मैं Er.abhishek Raj. तो चलिए आज हम बात करते हैं indian NAVY में जो एग्जाम होने वाले हैं उसका एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, mock test कैसे देना है। सबसे जरूरी है कि mock test कैसा होगा, वहाँ पे किस तरह से देना होगा, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। और उसी में मैं आपको बता देता हूँ कि एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना है, कैसे mock, mock test के पास आप पहुँचेंगे, सारी चीज़ों की जानकारी मैं देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको indian NAVY के ये वेबसाइट पर आना होगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्टली क्लिक करके यहाँ पहुँच सकते हैं। तो यहाँ आने के बाद आपको यहाँ ज्वाइन नेवी दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये पेज खुलेगा। इसमें आप आएंगे way to join, way to join पर क्लिक करेंगे तो आपको तीन ऑप्शन यहाँ दिखेंगे, ऑफिसर, सोल्जर, सिविलियन। सिविलियन पर क्लिक करेंगे तो आपको ये ट्रेडमैन मेट दिखा, दिखेगा। तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। सीधे क्लिक करने के बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि आप वहाँ जाना चाहते हैं, तो यहाँ पर ओके क्लिक करेंगे और ये पेज खुल जाएगा। इस पेज पर आने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, तो कहीं नहीं जाना है। सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आपको यहाँ देखिए एडमिट कार्ड डाउनलोड वाले ऑप्शन पर जाना है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए दिया है जो पुराने उम्मीदवार, जो नए उम्मीदवार हैं उनके लिए। यहाँ पे आपको आना है for admit card download, please click here लिखा हुआ है, तो इस पर हम लोग यहाँ क्लिक करके पहुँचेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा इस तरह से, और इस पेज में, अ, आपको दिख रहा होगा, अ, बहुत सारा ऑप्शन है। यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन डालेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे यहाँ पे, और इसके बाद, अ, डेट ऑफ बर्थ आपसे पूछेगा, तो यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ अपना डालेंगे तो ये पेज नेक्स्ट आपका एडमिट कार्ड की तरफ चला जाएगा। कैसे डालना है, डेट अगर यहाँ पासवर्ड है मालूम है तो आप पासवर्ड भी डाल, डाल सकते हैं। पासवर्ड और डेट ऑफ बर्थ दोनों में से कोई एक। तो, आ, अगर पासवर्ड नहीं मालूम है तो, अ, डेट ऑफ बर्थ कैसे डालेंगे, देखिए डी डी मतलब, अ, डे देना है, मंथ और ईयर में डालना है। इसके बीच में जो आपको डैश दिख रहा है, डैश भी आपको लिखना होगा। जैसे कि किसी का 25 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे है तो उसको कैसे डालेंगे, 25 लिखेंगे, इसके बाद डैश देंगे तब लिखेंगे जीरो फोर, फिर डैश, फिर 1994 लिखेंगे। इस तरह से आपको ये डेट ऑफ बर्थ इसमें इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे ये कैप्चा डालेंगे और नीचे आप, नीचे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपका ये पेज नेक्स्ट खुल जाएगा। और नेक्स्ट पेज पर जाने के बाद, अ, नेक्स्ट पेज पे इस तरह से इंटरफेस आपको दिखेगा। अ, यहाँ पर प्रैक्टिस लिंक दिया हुआ है और प्रैक्टिस लिंक के बाद आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये प्रैक्टिस लिंक है और यहाँ पर अ, एडमिट कार्ड डाउनलोड, इस पर क्लिक करके एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे प्रैक्टिस सेट दे सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करके पहले आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना है उसको हम दिखा देते हैं। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके पास एक इंटरफेस खुलेगा, एक पेज नया खुलेगा, तो उस पर देखिए आपको एडमिट कार्ड दिख जाएगा, उसको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब उसमें क्या है कि अगर आपके सेंटर कोड नहीं दिया, सेंटर नहीं दिया होगा, सेंटर का नाम नहीं दिया होगा, तो उसके लिए भी मैं उपाय आपको बता, तो आपको यहाँ पे पीछे आइएगा, जहाँ से आपने लॉगिन किया था, जहाँ पे आपने ये एडमिट कार्ड डाउनलोड के लिए क्लिक किया था, यहाँ के जस्ट नीचे ही यहाँ पर दे रहा है कि एग्जाम सेंटर के लिए आपको एड्रेस दिया हुआ है। इस पर क्लिक करेंगे तो कोड आ जाएगा। आपका एडमिट कार्ड में सेंटर कोड लिखा होगा, उस सेंटर कोड के जगह पे आप इसमें से कोड मैचिंग करके देख सकते हैं। इसको सिंपली ऐसे क्लिक करेंगे तो ये ने, नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। आप देख रहे होंगे खुल रहा है और यहाँ पे आपको सेंटर कोड के सामने आपका दिखाएगा। तो चलिए इसको जूम कर लेते हैं थोड़ा और जूम कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए आपके जो एडमिट कार्ड है उसमें ये सेंटर कोड लिखा होगा और इसी कोड के मदद से आप अपना सेंटर पता कर सकते हैं। जैसे इसमें देखिए लिखा हुआ एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, तो ये एक सौ तीन पर देख लीजिए, बताए S S R India solutions लिखा हुआ है और जगत कॉम्प्लेक्स, और यहाँ पर देखिए इसका पूरा एड्रेस यहाँ दिया हुआ है और नियर मेट्रो पिलार, पिलर नंबर ये 115 है और ये न्यू दिल्ली में इसका सेंटर दिखा रहा है। इस तरह से आपको सेंटर कोड के सहायता से अपना सेंटर देख सकते हैं। जिसका भी सेंटर उसमें एडमिट कार्ड में नहीं दिया, केवल कोड दिया है, तो इससे मैच करके आप जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं mock test के बारे में। तो यहाँ से इस लिंक पर क्लिक करके हम mock test दे सकते हैं। तो इस पर हम डायरेक्टली क्लिक करेंगे और हम पहुँच जाएंगे mock test के पास। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद एक नया पेज खुल रहा है और ये पेज खुल गया है। यहाँ पर स्टार्ट एग्जाम लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे स्टार्ट एग्जाम पे और यहाँ पे आपको यूजर नेम मांग रहा है और पासवर्ड मांग रहा है। कुछ नहीं करना है, पहले से ऑलरेडी दिया हुआ है, इस पर क्लिक करिए, सबमिट पर डायरेक्ट क्लिक कीजिएगा, कुछ नहीं डालना है आपको यहाँ पे। तो एक नया पेज खुला, इस तरह से मतलब खुलेगा, वहाँ पे दिखा रहा है कि इस तरह से फॉर्मेट वहाँ आएगा नेवी की जब आप टेस्ट देने बैठेंगे तो। ये यूजर नेम है, नेम है, एड्रेस है, एग्जाम कोड दिया हुआ है, सब्जेक्ट कोड दिया हुआ है। यहाँ पे मीडियम पूछ रहा है कि हिंदी या इंग्लिश, तो दोनों मीडियम में है। और इसके बाद और इसके बाद यहाँ से हम डायरेक्ट कन्फर्म पर क्लिक करेंगे तो ये पूछ रहा है कि आप क्या you have selected English Hindi language, do you want to continue, मतलब बोला है कि आपने हिंदी और इंग्लिश दोनों सेलेक्ट किया है, कंटिन्यू कर सकते हैं। तो बिल्कुल हम कंटिन्यू करते हैं, ओके करेंगे तो नेक्स्ट पेज खुलेगा और यहाँ पे सारा चीज़ आपको डिटेल्स में दिया होगा, किस तरह से एग्जाम होगा, क्या क्या होगा। एक चीज़ और है कि निगेटिव मार्किंग लोग पूछ रहे हैं, तो निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। यहाँ देखिए लिखा हुआ है, please note there will be no negative marking for incorrect questions. Incorrect questions के लिए निगेटिव मार्किंग नहीं है। आपको इस practice test के लिए 30 मिनट मिलेंगे और 40 क्वेश्चन दिए हुए हैं। 30 मिनट में 40 क्वेश्चन आपको करना है, प्रैक्टिस सेट है ये, उसमें तो आपको 60 मिनट मिलेंगे, 100 क्वेश्चन रहेंगे, तो ध्यान ये रखना है। और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है, वहाँ भी सेम कंडीशन है। और यहाँ पे देखिए लिखा है कि the actual examination the details will be below. जो एक्चुअल एग्जाम होगा वो एक घंटे का होगा, मतलब 60 मिनट का होगा, 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 नंबर के रहेंगे और 4 सेक्शन में बटे होंगे, रीजनिंग, एप्टीट्यूड, इसके बाद इंग्लिश, हिंदी इत्यादि में।
और निगेटिव मार्किंग नहीं रहेंगे वहाँ पे। और यहाँ पर देखिए जनरल जो इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है एक्चुअल एग्जामिनेशन का, उसका यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ पहला कि जो आपको जब जाएंगे इंश्योर डेट आप जाएंगे तो आपके पास एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होना चाहिए, आईडी जो एडमिट कार्ड है उसके साथ, और एक आईडी प्रूफ होना चाहिए। और इसके बाद आपके पास जो रोल नंबर है या डेट ऑफ बर्थ डाल के आप लॉगिन करके एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, इत्यादि दिया, दिया हुआ है। एक चीज़ और ध्यान देना है कि वहाँ पे आपका एडमिट कार्ड जमा हो जाएगा, एडमिट कार्ड वो लोग जमा कर लेंगे। तो इस कंडीशन में आप एक फ़ोटो कॉपी कराकर अपना एडमिट कार्ड रख लीजिएगा। अगर अगर आप एडमिट कार्ड अपना फोटो कॉपी करा के नहीं रखेंगे तो फिर आगे इंटरव्यू में आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। इसलिए आप एडमिट कार्ड का फोटो कॉपी करा लीजिएगा, क्योंकि ये एडमिट कार्ड आपका जमा होने वाला है, वो लोग रख लेंगे ओरिजिनल वाला। क्वेश्चन के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, सारा चीज़ आप डिटेल्स में पढ़ लेंगे, टाइम लगेगा बताने में, इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ जल्दी जल्दी से। हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है, आप यहाँ पे पढ़ लेंगे। और चलिए हम स्टार्ट करते हैं टेस्ट को। टेस्ट स्टार्ट करने के लिए यहाँ पे आपको, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे मैंने अनुदेशकों को पढ़ लिया है, अनुदेशकों को पढ़े instruction, I have read the instruction, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका टेस्ट खुलेगा। देखिए यहाँ पे सिंपल दिखा रहा है, टेस्ट का सिंपल कैसा रहेगा आ, उसके बारे में यहाँ तो इसको हम कर ऐसे चेक कर लेते हैं किस तरह से रहेगा। देखिए यहाँ पे है कि इस तरह से आपका एक सिंपल वहाँ पे दिखाएगा वहाँ पे भी, तो ऐसे रैंडमली हम क्लिक कर लेते हैं, किसी पे भी क्लिक कर लेते हैं, बी पे कर दिए और यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस, नेक्स्ट क्वेश्चंस करेंगे। ये देखिए ये ग्रीन हो गया, मतलब मैंने इसका आंसर दे दिया। चलिए इसको आंसर हम नहीं देते हैं, नेक्स्ट कर देते हैं। तो इसके बाद तीसरा नंबर आ गया, इसको मान लीजिए सी कर दिए। आ, इसके बाद नेक्स्ट कर देंगे हम। देखिए ये वाइट ही रह गया, मतलब इसको हम आंसर नहीं दिए, जो आंसर दे वो ग्रीन हो रहा है। इस तरह से इसको ध्यान रखना है और इसको हम लोग अब सबमिट कर देते हैं, क्योंकि नेक्स्ट जो टेस्ट होगा उसको हम चेक करते हैं। ये सबमिट कर दिए। इस तरह से हमको डिटेल्स आएगा मेरे पास कि इस तरह से आपने किया है। ऑन अटेम्प्ट दो, दो क्वेश्चंस मैंने नहीं किए हैं, बाकी मैंने किए हैं। यहाँ पर डिटेल्स दे रहा है। और ओरिजिनल जो एग्जाम होगा जो 40 मार्क्स का है इसका मॉक टेस्ट, उसको हम क्लिक करके पहुँचते हैं। Get ready to start the exam click करेंगे और उस एग्जाम पे पहुँच जाएंगे। देखिए ये 40 क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे और ये टेस्ट हमको देना है। तो अच्छे से समझ के इसी तरह का क्वेश्चन आएंगे वहाँ पे। ये रीजनिंग सेक्शन का है, तो आप देख लीजिएगा कौन सा कैसे करना है। आप इसको मैं नेक्स्ट करते जाता हूँ। सेक्शन वाइज यहाँ पर बांटा हुआ है। यहाँ पर देखिए दिखा रहा है कि अगर आप अटेम्प्ट करेंगे तो ग्रीन हो जाएगा। अगर आपने टैग्ड किया, अटेम्प्ट किया है और लेकिन आपने उसको किया नहीं, आंसर नहीं किया, तो आपका ये पर्पल कलर हो जाएगा। और ये आपने उसको देखा है नहीं किया तो ये आपका येलो हो जाए। चलिए इसको हम छोड़ के नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कैसा होता है। तो मतलब इसको टैग कर देंगे, ऐसे टैग कर देंगे तो मतलब वो ग्रीन हो सॉरी येलो हो जा रहा है कि मैं इससे बाद में हम देखेंगे। नेक्स्ट किए, इसको भी मान लीजिए कि नहीं हमको समझ में आया तो इसको टैग कर देंगे। टैग पर क्लिक करेंगे तो ये येलो रहेगा, मतलब इसको बाद में हम आकर देख सकते हैं। जैसे डायरेक्टली आप तीन पर क्लिक करेंगे तीसरा नंबर क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि ये जो कलर येलो हो रहा है इसका मतलब है कि हम यहाँ पे आएंगे। मुझे अभी टाइम नहीं है इसको देखने के लिए, हम आगे कर चले चले जाते हैं क्योंकि इसमें टाइम लगेगा तो आगे बढ़ जाना है, बाद में यहाँ पर वापस हम आने वाले हैं। इस तरह से ये समझदारी वाली चीज़ हो जाएगी। और जो चीज़ प्रीवियस ईयर करेंगे, प्रीवियस उससे पिछले वाला क्वेश्चन आएगा और इसके बाद इरेज कर देंगे। किसी क्वेश्चन को नहीं करना है, चेंज करना है, तो मान लीजिए हम एक वाला जो है, एक वाला आया था, इसको हम इरेज कर देंगे तो इरेज हो गया, देखिए ग्रीन हट गया। मतलब आंसर को जब चेंज करना हो, जब उस आंसर को आप सेटिस्फाई नहीं, बाद में लगा कि नहीं इस आंसर को बदलना है, तो यहाँ पे आप इरेज कर देंगे। जैसे कि तीन नंबर वाला क्वेश्चन है, तीन नंबर वाला क्वेश्चन को अगर हम इरेज करते हैं, डी टैग कर देते हैं तो हट जाता है। और इरेज करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो चौथा नंबर है इसको इरेज करके देखते हैं तो क्या हो रहा है। देखिए इरेज कर दिए, इरेज करने पर ये तो नहीं हट रहा है, लेकिन इसको ध्यान रखना कि इरेज ये नहीं हो रहा है, डी टैग हो जा रहा है। डी टैग करेंगे तो ये वाइट हो जा रहा है। तो इस तरीके से आपको देखना होगा और इसको टेस्ट को आपको देना होगा। इस टेस्ट को आप practice कर लीजिए क्योंकि अच्छा रहेगा वहाँ के लिए जब आप वहाँ एग्जाम देने जाएंगे तो। और एक चीज़ और यहाँ ध्यान देने वाली बात है, देखिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में यहाँ क्वेश्चन दिखा रहा है, आपको लैंग्वेज से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, वहाँ भी नहीं होगा यहाँ भी नहीं होगा। देखिए इंग्लिश हिंदी दोनों सेम, ये इंग्लिश में लिखा हुआ उसके नीचे हिंदी में दिया हुआ है। इस तरीके से चालीस क्वेश्चन का practice कर लीजिए आप, बेटर रहेगा कि पहले से आप जानते होंगे कैसे देना है, कैसे खुलेगा इत्यादि के बारे में कुछ जानकारी रहेगी। एक चीज़ और ध्यान देना है कि आपको एडमिट कार्ड का फोटो कॉपी करा कर रख लीजिए, क्योंकि दो वहाँ एडमिट कार्ड ओरिजिनल वाला आपका रख लेगा और फिर आपको अगर इंटरव्यू के समय में आएगा तो फिर प्रॉब्लम आ जाएगी। इसलिए आप एक एडमिट कार्ड का फोटो कॉपी कराकर अवश्य रख लेना है एग्जाम में जाने से पहले। और Centre code इत्यादि आपको बता दिए। और इसके अलावा जितना भी लिंक है, Centre code का लिंक, एडमिट कार्ड का लिंक, प्रैक्टिस सीट का लिंक मैं हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, जहां से आप डायरेक्टली इसे टेस्ट को दे सकते हैं। अगर आप मेरे फेसबुक ग्रुप में नहीं तो वहाँ ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ बारह हज़ार बच्चे हैं जो आपको बहुत हेल्प करेंगे बहुत सारी चीज़ों से लेकर, तो आप वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. फिर मिलते हैं आपसे नई जानकारी एक नई उम्मीद के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।